हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। देखिए दोस्तों, तीन और चार दिसंबर को जो आपका एच टेट का एग्ज़ाम होना है, उसके लिए आज हमारा पहला क्लास है, पहला online class. इसमें दोस्तों हम Haryana GK, India GK और हिंदी के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करने वाले हैं और पूरा पेपर जो आपका बनेगा तीन और चार दिसंबर वाला एच टेट का, वो इसी क्लास में से बनेगा। तो आप सभी क्लासेस को पूरा अटेंड कीजिएगा। ये हमारा आज का पहला क्लास रहेगा, रोजाना आपको यहाँ पे वीडियो मिलेगा स्टेट का। तो चैनल को आप फटाफट से अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए अगर आपको एच टेट 2022 में अच्छा स्कोर करना है तो। वीडियो को अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक शेयर कर दीजिए। पहला क्वेश्चन देखिए, सबसे पहले अपने हिंदी के क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद अपने करेंगे हरियाणा जी के और लास्ट में करेंगे इंडिया जी के। पहला हिंदी का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, निम्न में से उभयलिंगी शब्द इनमें से कौन सा है। अभी सीईटी का जो एग्जाम हुआ था, बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन ही हिंदी के पूछे गए थे, उसमें भी यहाँ पे ऑप्शन है शेर, अध्यापक, राष्ट्रपति या फिर राजा। अब देखिए उभयलिंगी वो होता है जो पुल्लिंग भी हो और स्त्रीलिंग भी हो, तो यहाँ पे शेर शेरनी हो जाएगा, अध्यापक का अध्यापिका भी हो जाएगा, राजा का रानी हो जाएगा, पर राष्ट्रपति जो है ना वो महिला भी होती है और पुरुष भी होता है। तो यहाँ पे राष्ट्रपति क्या है, एक उभयलिंगी शब्द है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, शब्द निर्माण की जो सूक्ष्म इकाई है उसे हम क्या कहेंगे। शब्द निर्माण की दोस्तों सूक्ष्म इकाई हमसे पूछा गया है, तो शब्द निर्माण की सूक्ष्म इकाई को वर्ण कहा जाता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आप भी साथ साथ में कमेंट करते रहिए हर हर क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से पुल्लिंग शब्द कौन सा होगा। यहाँ पे तीन शब्द दिए गए हैं, शराब, दुकान, अध्याय और उपरोक्त सभी। हमें बताना है कि पुल्लिंग शब्द कौन सा है। तो आपको बता दूं दोस्तों मैं, शराब, दुकान, अध्याय, ये तीनों ही पुल्लिंग शब्द हैं, इसलिए हमारा राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी। हूबहू ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था आपसे सीईटी एग्जाम में जो भी हुआ है आपका हरियाणा का। अगला क्वेश्चन है, पवन शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा। जो पवन शब्द है इसका संधि विच्छेद बताना है, तो इसका संधि विच्छेद हो जाएगा पो प्लस अन, पो प्लस अन हो जाएगा पवन शब्द का संधि विच्छेद। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्णों का समूह क्या कहलाता है। अभी हमने सूक्ष्म इकाई की बात की थी और अब हम बात कर रहे हैं वर्णों के समूह की। अगर वर्णों का जो समूह होता है ना, उसे हम क्या बोलते हैं, वर्णमाला कहते हैं। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। वीडियो अच्छा लग रहा है तो साथ साथ में आपको लाइक और शेयर करना है, और हरियाणा गवर्नमेंट की एग्जाम की तैयारी अच्छे से करना चाहते हैं तो इस चैनल को आज ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए।
अगला क्वेश्चन है कि क्रोध का बहुवचन क्या होगा? अब यहाँ पे ऑप्शन है क्रोधों, क्रोधें या क्रोध या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो क्रोध है जिसे हम गुस्सा करना भी बोलते हैं, इसमें जो है ना बहुवचन जो है वो आपका क्रोध ही होता है, ठीक है। आपने कभी नहीं सुना होगा कि जिसको गुस्सा आ रहा है तो उसे हम कहेंगे गुस्से या गुस्सों, हम उसे कहेंगे उसे गुस्सा ही आ रहा है, या फिर हम उसे क्रोध कहेंगे कि क्रोध आ रहा है। तो क्रोध का बहुवचन क्रोध ही होता है। अगर आपको गुस्सा दिया हो तब भी आपको गुस्सा ही करना है, वैसे ज़्यादातर आपको क्रोध ही मिलेगा क्वेश्चन में, तो क्रोध आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब अपने हरियाणा जीके करेंगे। पहला क्वेश्चन देखिए हरियाणा जीके का, कौन सा हरियाणा का परंपरागत स्थल चक्रव्यूह स्थल माना गया है? हरियाणा का परंपरागत स्थल चक्रव्यूह स्थल जो है ये अमीन को माना गया है, तो अमीन आपका राइट आंसर हो जाएगा। साथ साथ में कमेंट करते रहिए आप भी हर एक क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन, करनाल मंडल में कौन सा जिला नहीं आता? करनाल मंडल की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे चार जिले दिए गए हैं आपको, इनमें बताना है कि करनाल मंडल में कौन सा नहीं आता। तो देखिए पानीपत, कैथल और करनाल तो आता ही है। तो यहाँ पे जो बच्चा क्या है सोनीपत, सोनीपत जो है ये करनाल मंडल में नहीं आता है, तो सोनीपत आपका राइट आंसर होगा। इसका पीडीएफ फाइल आपको हमारे टेलीग्राम पे मिलेगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वहां से आप ज्वाइन करके टेलीग्राम चैनल पीडीएफ फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं ईजिली। अगला क्वेश्चन है किस जिले से और किस साल में फरीदाबाद जिले का निर्माण हुआ है? देखिए जिला तो आप सभी को पता होगा गुरुग्राम है, ठीक है। तो गुरुग्राम जिले से और साल था उन्नीस सौ उनासी, नाइनटीन सेवेंटी नाइन में फरीदाबाद जिला का निर्माण किया गया था गुरुग्राम जिले से। तो ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, हरियाणा का कालेसर राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित प्राणी समूह किसके लिए जाना जाता है? जो हरियाणा का कालेसर राष्ट्रीय उद्यान है ये पक्षी प्राणी समूह के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, करनाल पुलिस रेंज में कौन सा जिला नहीं आता है? देखिए चार जिलों के फिर से नाम दिए गए हैं, इनमें से हमें बताना है कि कौन सा जिला करनाल पुलिस की रेंज से बाहर है। तो पानीपत भी है करनाल पुलिस की रेंज में शामिल, कैथल भी है, करनाल तो होगा ही। झज्जर जो है ना ये आपका करनाल पुलिस रेंज से बाहर है, तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा इस क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन, बड़खल झील पर्यटन संकुल किस वर्ष स्थापित किया गया था? बात करें दोस्तों बड़खल झील पर्यटन संकुल की, तो ये आपका वर्ष 1973 में जो है वो स्थापित हुआ था। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
अब यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके बताना है कि बड़खल झील का निर्माण कब हुआ था। ये वाला क्वेश्चन अभी आपका सीटी में पूछा गया था, तो सभी को कमेंट करके बताना है इसका आंसर कि बड़खल झील का निर्माण कब हुआ था। ये आपका होमवर्क क्वेश्चन भी है, कमेंट करके बताइए। और यहाँ पे हमसे पूछा है कि बड़खल झील पर्यटन संकुल किस वर्ष स्थापित किया गया, तो ये उन्नीस सौ तिहत्तर में स्थापित हुआ था, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में खुले शौच से मुक्त राज्य में हरियाणा का स्थान कौन से नंबर पे आता है? भारत में खुले शौच से मुक्त राज्य में हरियाणा का स्थान भारत में पांचवा है, तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, हरियाणा के किस जिले में की स्टोन नॉलेज पार्क का उद्घाटन, यहाँ पे पूछा है कि किस जिले में हुआ, हरियाणा के किस जिले में की स्टोन नॉलेज पार्क का उद्घाटन हुआ है, तो ये आपका दोस्तों हुआ है गुरुग्राम में, तो गुरुग्राम आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सूरज कुंड का मेला का आयोजन प्रत्येक वर्ष किस उपनगर में होता है? सभी को पता होगा, फरीदाबाद उपनगर में होता है प्रत्येक वर्ष सूरजकुंड मेले का आयोजन, तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा मेला करनाल में प्रति माह आयोजित किया जाता है? देखिए दोस्तों, हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया था कि कौन सा जो मेला है वो करनाल में प्रति माह आयोजित किया जाता है, तो आपको पता होगा जो पांडु का मेला है ये करनाल में प्रति माह आयोजित होने वाला मेला है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस वर्ष में हरियाणा का सूरजकुंड क्राफ्ट मेला अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसका विकास किया गया था? तो देखिए 2013 तक जो है ना ये जो सूरजकुंड क्राफ्ट मेला था वो केवल हरियाणा तक और भारत तक ही जो है इसका विकास हुआ था। वर्ष 2013 से हमने क्या किया, सूरजकुंड क्राफ्ट मेला हमने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी इसका विकास शुरू कर दिया, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि रोहतक मंडल में कौन सा जिला शामिल नहीं होता? तो रोहतक मंडल में आपको बता दूं फतेहाबाद जिला शामिल नहीं है, तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन सी इस क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का कौन सा शहर सूचना प्रौद्योगिकी के लिए प्रमुख है? तो हरियाणा का जो आपका गुरुग्राम शहर है ये सूचना प्रौद्योगिकी के लिए प्रमुख है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, पंजाब एवं हरियाणा उच्च न्यायालय के प्रथम जो मुख्य न्यायमूर्ति हैं वो कौन है? तो ये है न्यायमूर्ति रामलाल जी, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, हरियाणा का कौन सा ग्राम प्रथम खुला शौच मुक्त ग्राम बना है? तो ये मरोरा ग्राम बना है, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। आपको कमेंट में बताना है कि मरोरा का जो नया नाम है वो क्या है। अगला क्वेश्चन, अब अपने इंडिया जीके के क्वेश्चन कर रहे हैं। इंडिया जीके का पहला क्वेश्चन, पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तो ये आपका तमिलनाडु का त्यौहार है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट इंडिया जीके का क्वेश्चन देखिए, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा पूछा है तो कन्याकुमारी आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन ए।
नेक्स्ट इंडिया जीके का क्वेश्चन, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद जी ने की थी, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव पूछा है तो गंगा की डॉल्फिन करेक्ट होगा, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, अठारह ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? तो अठारह की जो क्रांति हुई थी उसमें सबसे पहले बलिदान मंगल पांडे ने दिया था, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन रॉय ने की थी, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी और इनका मूल नाम था मूल शंकर, ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पंजाब केसरी किसे कहते हैं? लाला लाजपत राय जी को पंजाब केसरी कहा जाता है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस जी ने किस दल की स्थापना की थी? इन्होंने कांग्रेस को छोड़ने के बाद उन्नीस सौ उनचालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन, और ये लास्ट क्वेश्चन है और ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का सभी को कमेंट में आंसर करना है। तीर्थ स्थल पंचवटी हरियाणा के किस जिले में पड़ता है? ऑप्शन चार आपके स्क्रीन पे हैं, जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट करके बताना है। ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें। हरियाणा गवर्नमेंट एग्जाम की सभी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।